नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपनी यूट्यूब चैनल STUDY GYAN पे। तो आज हम आपके यहाँ पर जो यूनिवर्सिटी एग्जाम में आपके कंपलसरी पेपर होता है Elementary Computer Application, जो कि एक कंपलसरी यहाँ पर पेपर है, जो कि BSc first year, BCom first year और आपके बीएससी फर्स्ट ईयर में आपके ये पेपर कराया जाता है, जैसे कि आप सबको पता है। तो यहाँ पर हम जो बीएससी और BCom का यहाँ पर ये पेपर है पार्ट फर्स्ट का, यानी फर्स्ट ईयर का 2022 का, जो कि यहाँ पर एक दो दिन पहले यहाँ पर यूनिवर्सिटी में कराया गया था। तो आज हम यहाँ पर उसके आंसर की आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर आपको बता देते हैं कि किस यूनिवर्सिटी का, तो यहाँ पर आपकी ये यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा यानी कोटा विश्वविद्यालय का ये कंपलसरी का पेपर है, जो कि यहाँ पर बीएससी और BCom स्टूडेंट्स का यहाँ पर कराया गया था। यहाँ पर कंपलसरी पेपर है कंप्यूटर एप्लीकेशन का, ठीक है। इससे पहले यहाँ पर आपके मैंने जनरल हिंदी की भी यहाँ पर आपको आंसर की बताई थी, और आज हम आपको यहाँ पर कंप्यूटर एप्लीकेशन की आंसर की बताने वाले इस पेपर की। इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए जो एक और कंपलसरी पेपर होता है इन्वायरमेंटल स्टडीज़, उसके भी यहाँ पर, यहाँ पर आंसर की बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो आप पेशेंस बना के इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए आप काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। अगर अदर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप भी जरूर देखिएगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है आपके लिए भी यहाँ पर यूनिवर्सिटी में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और यहाँ पर बात करें हम बीए स्टूडेंट्स जिनके यहाँ पर अभी कंपलसरी पेपर होने वाले हैं, तो उन्हें भी यहाँ पर जरूर देखना चाहिए, जिससे उनको पता लगेगा कि यहाँ पर किस प्रकार का यहाँ पर ये पेपर पूछा गया था बीएससी और BCom स्टूडेंट्स के लिए। तो यहाँ पर सभी बीए स्टूडेंट्स भी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पेपर यहाँ पर कितने नंबर का पूछा गया था, तो ये 100 नंबर का यहाँ पर पेपर पूछा गया था यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा में। और इसमें कितने क्वेश्चन आए थे आपके 50 क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए थे और एक क्वेश्चन 2 नंबर का था। इस हिसाब से अब यहाँ पर आपका 100 नंबर का यहाँ पर पेपर बन जाता है, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पर सबके आंसर बताने वाले हैं, तो आप पेशेंस बना के इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। जो स्टूडेंट इस चैनल इस STUDY GYAN पे नए, इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको हमेशा यूनिवर्सिटी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन और स्टडी मटेरियल आपको हमेशा प्रोवाइड करवाया जाता है। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं जो कि क्या है, यहाँ पर आपकी कंप्यूटर सिस्टम द्वारा कौन सा ऑपरेशन यहाँ पर नहीं किया जाता। तो फर्स्ट का आंसर बताइए, इसका जो करेक्ट आंसर था यहाँ पर आप देखेंगे D understanding is a correct answer, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपके क्वेश्चन नंबर सेकंड है, कंप्यूटर स्क्रीन पर ब्लिंकिंग सिंबल कहलाता है। तो सेकंड का आंसर बताइए, इसका सेकंड का आंसर होगा एक कर्सर, आप सब जानते हैं। उसके बाद आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ए एल यू का पूरा नाम क्या है, तो इसका आंसर बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर आपके होगा ए अंकगणित तर्क इकाई। उसके बाद आपके यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, निम्न निम्न से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है। तो फोर्थ का यहाँ पर क्या आंसर होगा, तो फोर्थ का जो करेक्ट आंसर है ए यहाँ पर प्रिंटर, इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद आपके यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा डिलीट फाइलों का अस्थायी स्टोरेज एरिया है, तो फिफ्थ का आंसर बताइए। फिफ्थ का आंसर होगा यहाँ पर आप देखें बी रिसाइकल भी नहीं है, आप सब जानते ही है। उसके बाद यहाँ पर आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यह वॉलेटाइल मेमोरी के नाम से भी यहाँ पर जानी जाती है। इंग्लिश में भी यहाँ पर आपके लिखा हुआ है, दोनों पेपर दोनों लैंग्वेज में आपके ये क्वेश्चन पेपर आता है। तो सिक्स का आंसर बताइए, तो सिक्स का करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपके सी रैम, इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर सेवन है कि प्रथम पीढ़ी कंप्यूटर उपयोग करते हैं, तो सेवन का आंसर बताइए। तो सेवन का करेक्ट आंसर होगा बी वैक्यूम ट्यूब।
उसके बाद आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि touch screen is the kind of device, यानी टच स्क्रीन किस तरह का डिवाइस है। तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपके इनपुट डिवाइस है। उसके बाद आपके next question, question number nine है, कंप्यूटर की दूसरी पीढ़ी में निम्न में से कौन सा शामिल है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर बताइए, इसका जो नाइन्थ का आंसर यहाँ पर आपके होगा सी ट्रांजिस्टर, इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर टेंथ है कि रैम कहाँ स्थित होती है, where is a RAM located. तो टेंथ का आंसर क्या होगा यहाँ पर, ज़्यादातर स्टूडेंट्स को पता ही है कि बी मदरबोर्ड होगा। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर इलेवंथ है कि इनमें से कौन सा यूजर तथा कंप्यूटर हार्डवेयर के बीच मध्यस्थता का कार्य करता है। तो इलेवंथ का आंसर बताइए। तो इलेवंथ का जो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपके बी ऑपरेटिंग सिस्टम, इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि एक मेगाबाइट बराबर होता है, तो ये आप सब जानते हैं कि एक मेगाबाइट किसके बराबर होता है, यहाँ पर आपके बी एक हज़ार चौबीस किलो बाइट के बराबर होता है। उसके बाद आपके यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि कौन सा नंबर सिस्टम बेस दस से यहाँ पर संबंधित है। यहाँ पर आप देखेंगे base ten refer to which number system. तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का यहाँ पे तेरह का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए डेसिमल। ओके, उसके बाद यहाँ पर आपके क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, यहाँ पर आप देखेंगे कि एक हेक्सा डिजिट को रेफर कर सकते हैं, तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपके बी निबल, इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि which is a not a word size, यानी निम्न में से कौन सा वर्ड साइज नहीं है। तो फिफ्टीन का जो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर बी ट्वेंटी एट। उसके बाद आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा यहाँ पर अल्फा न्यूमेरिक कोड कंप्यूटर में इनपुट आउटपुट के सर्वाधिक उपयोग में आता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का करेक्ट आंसर यहाँ पर आपके क्या होगा बी, यहाँ पर आप देखेंगे A S C I I, ठीक है। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि डब्ल्यू डब्ल्यू का मतलब बताइए, तो ये तो ज़्यादातर स्टूडेंट्स को पता ही होगा, ये तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है आपके, तो इसका करेक्ट आंसर ए होगा वर्ल्ड वाइड वेब। ओके, उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर एटीन है यहाँ पर आपके कि इंटरनेट साइट का मुख्य पृष्ठ आपके क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का जो करेक्ट आंसर होगा आपके सी होम पेज कहलाता है। उसके बाद यहाँ पर आपके क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपके नाइनटीन है गूगल एक क्या है, ये तो ज़्यादातर स्टूडेंट्स को पता है कि गूगल एक क्या है, एक आपका सर्च इंजन यहाँ पर है। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है यहाँ पर हमें इंटरनेट कौन यहाँ पर उपलब्ध कराता है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर बताइए, इसका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपके, जल्दी से बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर आपके सी I S P. उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि निम्न में से यहाँ पर आपके ए, कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का आंसर बताइए जल्दी से। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का आंसर होगा आपके डी विंडोज। आप सब जानते हैं बिंग, गूगल और याहू तीनों ही आपके सर्च इंजन होते हैं, विंडोज है वो हमारे यहाँ पर सर्च इंजन नहीं होता है। उसके बाद यहाँ पर आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, इंटरनेट पर एक कंप्यूटर को पहचाना जा, जाता है उसके, यहाँ तो बताइए क्वेश्चन नंबर टू ट्वेंटी टू का आंसर क्या होगा, तो उसके आईपी एड्रेस से यहाँ पर आपके कंप्यूटर को यहाँ पर इंटरनेट का पहचाना जाता है। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, इंटरनेट से अपने कंप्यूटर में फाइल को ट्रांसफर करने को, करने का प्रोसेस यहाँ पर क्या कहलाता है आपके, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का आंसर होगा यहाँ पर आपके एफ टी पी, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि यहाँ पर आपके एम एस वर्ड फ़ाइल का एक्सटेंशन यहाँ पर होता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का जो करेक्ट आंसर यहाँ पर आपके होगा सी, यहाँ पर आप देख सकते हैं डॉट डॉक्स होता है। उसके बाद यहाँ आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है कि which of the following is not a font style, यानी निम्न में से कौन सा फॉन्ट स्टाइल नहीं है। तो आप सब जानते हैं कि बोल्ड, रेगुलर, इटालिक ये तीनों ही होते हैं, लेकिन सब स्क्रिप्ट हमारे यहाँ पर नहीं होता है। तो डी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। उसके बाद हमारे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पर एम एस वर्ड एक क्या है, जल्दी से बताइए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का आंसर होगा आपके सी, टेक्स्ट प्रिंटिंग है आपके यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का। एक बार आप इस आंसर को कंफर्म कर लीजिएगा। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है कि एक नई प्रेजेंटेशन को बनाया जा सकता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का आंसर बताइए, इसका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आप तीनों ही इसका करेक्ट आंसर है। तो आपका जो डी है इन सभी, यानी आपके ऑल ऑफ अबव इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, ट्वेंटी एट है कि स्लाइड शो को देखने के लिए किस कुंजी का यहाँ पर उपयोग किया जाता है, किस की का उपयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का करेक्ट आंसर होगा ए एफ फाइव का, ठीक है। जैसे भी हमने आपको यहाँ पर आपको हंड्रेड यहाँ पर क्वेश्चंस कराए थे कंप्यूटर के, जब हमने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उसमें मैंने आपको पहले ही कह दिया था कि आपके यहाँ पर कोई आपकी जो बारह फंक्शन की होती है उनमें का आपका उपयोग से रिलेटेड आपके एक दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। साथ में आपके फुल नेम आपके टाइप के आपके कई क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कई क्वेश्चन यहाँ पर आपके पूछे गए और जो हमने आपको हंड्रेड क्वेश्चंस बताए थे इंपॉर्टेंट, उनमें से भी आपको कई क्वेश्चन देखने को यहाँ पर मिल रहे होंगे। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है कि आप एक स्लाइड शो को कैसे रोक सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का आंसर क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर है सी, यहाँ पर स्केप को प्रेस करके, ठीक है, यानी प्रेस स्केप, इसका सी करेक्ट आंसर है। उसके बाद यहाँ पर आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी है, आपके स्लाइड में एनिमेशन का प्रयोग करने के लिए किस टैब का उपयोग किया जाता है, which tab is used to use animation in slide. तो इसका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपके ए एनिमेशन इसका करेक्ट आंसर है, तभी आप एक बार इस आंसर को चेक कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपके क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, ए परिसर में स्थित नेटवर्क को हम क्या कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का करेक्ट आंसर होगा ए एल ए एन कहते हैं हम यहाँ पर, ठीक है, यानी आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपके क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है कि निम्नलिखित में से कौन सी नेटवर्क टोपोलॉजी सही नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का जो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर बी इंटरनेट, इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर आपके होगा। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, निम्नलिखित में से कौन सा वायरलेस नेटवर्क किंग टेक्नोलॉजी है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का आंसर बताइए, इसका करेक्ट आंसर होगा आपके डी ये सभी, यानी ये तीनों ही होता है यहाँ पर आपके, तो ये डी इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, निम्न में से यहाँ पर आपका कौन सा हार्डवेयर है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपके ए है स्विच, वो आपका क्या होता है यहाँ पर आपका हार्डवेयर आपका यहाँ पर होता है। उसके बाद आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम पी थ्री यहाँ पर क्या है। तो जल्दी से बताइए एम पी थ्री यहाँ पर क्या होता है, ज़्यादातर स्टूडेंट्स को पता ही होगा। यहाँ पर एम पी थ्री क्या होता है, आपका ध्वनि प्रारूप होता है, यानी साउंड फॉर्मेट होता है, यानी ऑडियो फॉर्मेट यहाँ पर आपके होता है। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है कि मल्टीमीडिया सिस्टम का यहाँ पर लक्षण है। तो थर्टी सिक्स का आंसर बताइए, इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर आपके होगा ए बी और दोनों। यहाँ पर हार्ट हाई स्टोरेज भी होता है और हाई डाटा स्पीड, ये दोनों ही होता है, तो यहाँ पर सी इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का बताइए कि एक वीडियो की श्रृंखला है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में यहाँ पर क्या आंसर होगा, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का आंसर है यहाँ पर आपके फ्रेम्स इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद आपके next question, question number thirty eight है कि J G A P E G format के कंपेरिजन में यहाँ पर उपयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का आंसर होगा आपके यहाँ पर सी इमेजेज, यहाँ पर आप देख सकते हैं images is the correct answer. उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है what does M I D I stand for, तो एम आई डी आई का अर्थ क्या है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का आंसर होगा यहाँ पर आपके B musical instrument digital interface. उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर फोर्टी है यहाँ पर आपके कि M P E G stand for, यानी एम पी जी का अर्थ क्या है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी का करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपके C moving picture expert group. उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, फोर्टी one है कि D B M S is a collection of fill the blank that enables used user to create and maintain a database, यानी डी बी एम एस का एक संग्रह है जो यूजर्स को डाटाबेस क्रिएट व मेंटेनेंस को यहाँ पर करने के लिए यहाँ पर योग्य बनाता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का आंसर क्या होगा आपके यहाँ पर सी प्रोग्राम इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद यहाँ पर आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेबल में संपर्क को स्थापित करने वाली की कहलाती है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है यहाँ पर आपके बी फॉरेन की आपकी होती है। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है कि लोगों की मदद के उद्देश्य से वस्तुओं को सही तरीके से रखने को क्या कहते हैं, यानी helping people keep track of things is purpose of. तो फोर्टी थ्री का जो करेक्ट आंसर यहाँ पर आपके होगा ए डाटाबेस हम यहाँ पर कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, यहाँ पर आप देखेंगे का उपयोग रिकॉर्ड्स को यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए यहाँ पर किया जाता है, is use to uniquely identify a record. तो फोर्टी फोर का आंसर बताइए जल्दी से कमेंट बॉक्स में। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर आपके होगा बी प्राइमरी की होता है। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है, यहाँ पर आपके डी बी एम एस का उपयोग होता है यहाँ पर। तो फोर्टी फाइव का आंसर बताइए, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि D B M S is use to, तो फोर्टी फाइव का करेक्ट आंसर यहाँ पर आपके होगा, आप देखेंगे तो ये तीनों यहाँ पर आपके होते, तो डी इसका उपयोग सभी यानी ऑल ऑफ अबव इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद आपके फोर्टी सिक्स क्वेश्चन है, ई कॉमर्स का तात्पर्य है, यानी watch what is mean by यहाँ पर ई कॉमर्स। तो फोर्टी सिक्स का आंसर जल्दी से बताइए, इसका करेक्ट आंसर होगा ए ऑनलाइन क्रय विक्रय अकाउंट संभालना आदि। ओके, उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है B to C, C to C and B to B के प्रकार, यानी आप देख सकते हैं B to C, C to C, B to B are type of. तो फोर्टी सेवन का जो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपके ई कॉमर्स इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है कि ई मार्केटिंग का लाभ, यानी which of the following are benefits of e marketing. तो फोर्टी एट का आंसर होगा यहाँ पर आपके डी, ये तीनों ही, स्पीड भी होता है, रीच एंड पेनिट्रेशन भी होता है, लो कॉस्ट भी होता है, तो ये सभी आपका इसका यानी ऑल ऑफ this इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद आपके दो क्वेश्चन और बचे हैं, यहाँ पर आप देखेंगे तो ई कॉमर्स में लेन देन होता है, transaction in e commerce is done. तो यहाँ पर आप बताइए इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर आपके क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑनलाइन होता है यहाँ पर, तब भी आप एक बार इस आंसर को देख लीजिएगा। उसके बाद आपके क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा ई बैंकिंग का एक प्रकार है, यानी which Of the following are the form of e banking. तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपके ए नेट बैंकिंग आपका ई बैंकिंग का क्या होता है, एक प्रकार यहाँ पर आपके होता है। तो आज हमने यहाँ पर आपको पचास जो आपके कंप्यूटर एप्लीकेशन के यहाँ पर पेपर थे जो कि बीएससी और BCom का यहाँ पर कराया गया था, उसकी आंसर किया हमने यहाँ पर आपको बताई, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा का ये कंपलसरी का पेपर था, जैसे कि आपने देखा। इसके बाद हम आपको यहाँ पर जो आपका इन्वायरमेंटल स्टडीज़ का है कंपलसरी पेपर, उसके आंसर की हम यहाँ पर बताने वाले, जो कि बीएससी और BCom के लिए यहाँ पर पेपर हुआ था। तो आप हमारे साथ यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो में भी बने रहेगा। और अगर अभी तक आपने जनरल हिंदी का भी यहाँ पर पेपर नहीं देखा है तो उससे भी आप यहाँ पर देख सकते हो, उसकी भी आंसर की बता रखी है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जैसे हम इन्वायरमेंटल स्टडीज़ का यहाँ पर आपके लिए वीडियो बना देंगे तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तभी अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेश्चन रह गया हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगा। और इसी वीडियो के लिए आप इस चैनल STUDY GYAN को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।